हेलो प्यारे बच्चों, जी हाँ, एक बार फिर आपका शर्मा जी से मिलने का इंतजार खत्म हो गया। आपके शर्मा जी आपके सामने हैं और आज आप और हम मिलकर किस चक्रव्यूह से बाहर आने वाले हैं। जी हाँ, आज हम इस चैप्टर के चक्रव्यूह की वाट लगाने वाले हैं। हालांकि आपको बता दें, ये यदि जेई के सिलेबस के हिसाब से बात की जाए तो बिल्कुल झंड चैप्टर है। चक्रव्यूह होता ही नहीं है इसमें कुछ, यानी यहाँ आकर हमारे इस सीरीज का नाम जो है ना वो बेमानी हो जाता है। जी हाँ, ट्रिगो जिससे अधिकतर बच्चा घबराता है, जेई में जब इसके क्वेश्चन आते हैं तो नॉर्मली यदि आप उठा के देखेंगे PYQs तो बन जाते हैं। उसमें भी यदि इस वाले पर्टिकुलर सेगमेंट से क्वेश्चन आता है, यानी ट्रिगो के अंदर trigonometric equations और इनइक्वालिटीज वाला क्वेश्चन आता है, तो इस बात की लगभग लगभग 90% संभावना होती है कि यदि किसी भी बच्चे ने थोड़ा सा भी सिंसियरली तैयारी करी है तो वो इस चैप्टर के क्वेश्चन को निश्चिततः सही करके आएगा। जी हाँ, तो चलिए देखते हैं किस तरह के क्वेश्चन जो है वो एडवांस में इसके आते रहे हैं और जो मैं कह रहा हूं वो मैं प्रूव करके बताऊंगा कि देखिए इस चैप्टर को यदि आप अच्छे से थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेंगे, इवन if सिर्फ तरीके से PYQs कर लेंगे, इवन if इस सीरीज के कुछ क्वेश्चन को कॉन्सेप्चुअली जो ब्रीफ किया जा रहा है वैसे समझ लेंगे, तो भी बहुत ज़्यादा संभावना है कि एग्जाम में आप इसका क्वेश्चन करके आ जाएंगे, क्योंकि एक आसान सेगमेंट है और क्योंकि हमारी ये सीरीज भी अभी खत्म होने की और है, तो यहाँ इस इसको इसीलिए लास्ट में लेने का रीज़न भी यही था कि बिल्कुल लास्ट में लिया है ऑलमोस्ट, उसका रीज़न भी यही है कि ला हमने प्रायोरिटी सेट की थी कि जो चैप्टर हाँ कॉम्प्लिकेटेड हैं, जिनके क्वेश्चन बनने की संभावना उतनी नहीं होती है, जिनके आने की संभावना क्वेश्चन की ज़्यादा होती है, उनको हमने प्रायोरिटी वाइज सेट किया था, सबसे पहले उनको लिया। किसी तरह का जो टीचिंग सीक्वेंस है वो सीक्वेंस फॉलो नहीं किया था इस सीरीज़ में, वो आपने देखा भी होगा। मैं मैथ्स के बारे में बात कर रहा हूँ, मुझे बाकी सब्जेक्ट्स की जानकारी कतई नहीं है, मुझे आता ही नहीं है बिल्कुल भाई। तो यहाँ पर जो है ये चैप्टर आखिरी में लेने का रीज़न भी यही था कि भाई एक तो क्वेश्चन हमेशा नहीं आते, कम आते हैं। आप देखेंगे कि हमें कुछ पाँच सात क्वेश्चन कलेक्ट करने के लिए भी कहाँ तक जाना पड़ा। दूसरी बात कि आता है तो आसानी से बन जाने वाला क्वेश्चन ही आता है, ये प्रूव करेंगे और शुरू करते हैं सीरीज का हमारा ये चैप्टर। और यहाँ पर आपके पास पहला क्वेश्चन आ गया है और ये क्वेश्चन है बच्चे 2020 का, 2020। या ये साल पता है सभी को। ये एक ऐसा साल है आपकी और हमारी ज़िंदगी का जिसने बहुत सारे ऐसे अनुभव भी दिए, कड़वे अनुभव भी दिए और कई ज़िंदगी के ऐसे सबक हमें सिखाए जो आज तक हमें याद हैं और शायद ता ज़िंदगी हमें याद रहेंगे। जी हाँ, कोविड। कोविड जो था वो हिंदुस्तान में आपको पता है 22 मार्च को लॉकडाउन लगा था, तो वो 2020 की ही घटना है। शायद आप सभी के और हमारे बिल्कुल दिमाग में, जहन में इसकी आज भी वो सारी यादें जो हैं वो बिल्कुल पिक्चर की तरह ऐसे चलती है, रील की तरह। जी हाँ, और मैं मानता हूँ कि हाँ, ज़िंदगी में इसे भूलना भी नहीं है क्योंकि यहाँ से बहुत कुछ सीखा था हमने। और उसी का एक, उसी साल का जेई का एक क्वेश्चन, जेई भी बड़ा यहाँ पर अप एंड डाउन रहा, कब होगा कब नहीं होगा, कितने जेई मेंस के अटैम्प्ट होंगे, क्या होगा। जी हाँ, वो सारी भी हाँ मतलब चीज़ें जब हाँ 2020 की बात आती है तो मेरे दिमाग में बिल्कुल एकदम लाइव हो जाती है और आपके दिमाग में भी होती होंगी। आप उस वक्त किस उम्र में थे वो आपको भी पता है। आप जेई नहीं देने वाले थे लेकिन आपको याद सब कुछ था, आप बिल्कुल बढ़िया कॉन्शियस स्टेज में आ गए थे, वो एज आपकी आ गई थी। जी हाँ, तो यहाँ पे बच्चे आप देखिए 2020 का ये क्वेश्चन जो ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन से आया था वो कहता है एफ एक फंक्शन है, डोमेन भाई ने हमें 0 से 2 दिया है, to be R be the function defined by f x, और यहाँ पे इस फंक्शन को ऐसे डिफाइन किया है। फिर कहता है अल्फा बीटा जो है वो 0 से 2 के बीच में कोई ना, हाँ दो नंबर है, आर सच दैट. अब उसने एक और कहा है कि भैया ये एक x belongs to 0 to 2 f x greater than equals to 0, कि भैया अल्फा बीटा क्या है, इस इनइक्वालिटी का सोल्यूशन है। और इनइक्वालिटी का सोल्यूशन कहाँ, जब x 0 से 2 में है और एफ एक्स जो है वो नॉन नेगेटिव वैल्यू है, then the value of beta minus alpha, यानी अल्टीमेटली हमें इस इक्वेशन का सोल्यूशन निकालना है इस इंटरवल में। ये तो आप सभी को समझ में आ गया। शुरू हो जाते हैं। अब इस क्वेश्चन की खासियत क्या है कि इसमें लोगों ने यहीं से शुरू करना शुरू कर दिया। कुछ लोगों ने साइन ए माइनस बी, यहाँ पे सारे साइन ए प्लस बी इस तरह के फॉर्मूले लगाने की कोशिश की। कुछ ने इसे थीटा, इसे टू थीटा, इसे थ्री थीटा लेकर सॉल्व किया। जी हाँ, आप कर सकते हैं, उसमें कोई भी दो राय नहीं है, लेकिन सच ये है लेंदी हो जाता है। तो कैसे करें इसे? इसको करने का सबसे आसान तरीका आपको बताते हैं बच्चे। और सबसे आसान तरीका क्या है कि आप इस एंगल को ए ले लीजिए। अब यदि ये ए आ जाता है तो ये और ये वाले एंगल क्या है वो देख लेते हैं बच्चे। बहुत आसान है कि pi x minus pi by four को जब हम ए लेते हैं तो आप सभी जानते हैं कि पाई एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, a plus pi by four.
तो फिर यहाँ देखें टू पाई एक्स क्या हो जाएगा, टू पाई एक्स आपके पास आ जाएगा, टू से मल्टीप्लाई करना है two a plus pi by two. ये जो खासियत है कि भाई यहाँ पे pi by two plus theta और पाई प्लस थीटा जैसी चीजें हम जानते हैं वो यहाँ पर आ जाएगी। फिर इसी तरह से बच्चे ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, यहाँ से देखें तो थ्री पाई एक्स किसके इक्वल हो जाता है, three a plus three pi by four, यही होगा, डेफिनेटली यही होगा। और उसमें अब यदि देखो आप पाई बाय फोर ऐड कर दे रहे हैं तो आपके पास क्या आ जाता है, three pi x plus pi by four is equals to three a plus pi आ जाता है। ओके, अब आप देखिए बड़ी मजेदार चीज हो गई, ये ए है तो ये थ्री पाई, ये पाई प्लस थ्री ए है और ये pi by two plus two a है। ओके, तो यहाँ से अब आपका क्वेश्चन जो है वो a plus b a minus b formula लगाने से बच जाने वाला है। जी हाँ बच्चे, तो हम इसी के लिए सॉल्व करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या है कि भाई इक्वेशन ये सब्स्टिट्यूशन के बाद क्या बन जाती है, बन जाती है थ्री माइनस और टू पाई एक्स ये रहा जी, तो आपको पता है साइन ऑफ यहाँ से pi by two plus two a बन जाएगा। बिल्कुल मेरे बच्चे, फिर इसी तरह से यहाँ पे साइन ऑफ ए आ गया आपके पास और ये आपके पास क्या आ गया, जी हाँ माइनस में साइन ऑफ क्या आ जाता है, ये आपने निकाल लिया थ्री ए, तो पाई प्लस थ्री ए ये बन गया। और क्योंकि मुझे किस इक्वेशन का सोल्यूशन निकालना है तो मैं इसे greater than equals to zero के लिए सॉल्व कर लेता हूँ। अब आप देखिए बच्चे यहाँ पे क्या करना है कि ये बन गया थ्री माइनस साइन, अब sine pi by two plus theta आप सभी को पता है कि कॉस थीटा बन जाता है, तो कॉस ऑफ टू ए बन गया। यस एग्जैक्टली, यहाँ आपके पास क्या है मेरे बच्चे, यहाँ साइन ए है और sine pi plus theta minus sine theta होता है, तो ये बन जाएगा प्लस में साइन थ्री थीटा, और साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला लगा देते हैं three sine A minus four sine cube है। ओके जी हाँ, और ये greater than equals to zero कर देते हैं। अब मेरे को क्या समझ में आता है कि बच्चे साइन ए तो मुझे कॉमन दिख रहा है, बच क्या जा रहा है, यहां से बच रहा है three minus cos of two a exactly. यहां पे क्या बच रहा है, यहां पे प्लस में थ्री बच रहा है, देखो आप, यस। यहां पे क्या बच रहा है, minus of four sine square है, बच रहा है ना, तो माइनस फोर साइन स्क्वायर को भी एक काम करते हैं कि साइन स्क्वायर को लिख देते हैं one minus cos two a by two. अब ये काहे कर रहे हैं भाई, एक कॉस टू ए हमें दिख रहा है, ओ इसलिए यस। तो यहां पे हम क्या कर रहे हैं, इसे लिख देते हैं कि भैया साइन स्क्वायर ए जो बचेगा one minus cos two a by two, एक टू कैंसिल किया और मेरे पास आ गया one minus cos of two a.
लीजिए बच्चे greater than equals to zero solve करना है। अब मेरी इक्वेशन जो है वो कितनी ब, हाँ, आसान बन जा रही है उसको देखिएगा आप। साइन ए यहाँ पे बन जा रहा है six minus of two four बन गया। जी हाँ, माइनस कॉस टू ए और यहाँ से देखिएगा प्लस में टू कॉस टू ए तो प्लस कॉस ए आ टू ए आ गया। ओहो, बहुत ही आसान हो गया। देखो आप, जी हाँ, इस सब्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन इतना आसान हो जाता है कि सारी कैलकुलेशन खत्म है। अब मेरे बच्चे आपको करना क्या है देख लो, ये वैल्यू तो आप सभी ज्ञानी लोग हैं, जानते हैं कि हमेशा पॉजिटिव होगा। कॉस टू ए अपनी मिनिमम वैल्यू माइनस वन भी ले ले यदि संभव हो तो भी ये थ्री बनता है, यानी ये वैल्यू हमेशा पॉजिटिव रहेगी। तो प्रोडक्ट को पॉजिटिव होने के लिए मुझे सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, मुझे सिर्फ साइन ए को greater than equals to zero करना है, यानी मुझे देखना है कि साइन ए कहाँ पॉजिटिव है। अब मेरे बच्चे इसके लिए मुझे पहले तो ये ज्ञान लेना पड़ेगा कि ए कहाँ से कहाँ चल रहा है। ओ यस, जरा देखिए एक्स चल रहा है जीरो से टू, तो पाई एक्स कहाँ से कहाँ तक चलेगा, जीरो से टू पाई। यस, जीरो से टू पाई में आप पाई बाय फोर माइनस कर रहे हो तो आपके पास ये जो ए आएगा ये definitely minus pi by four से सेवन पाई बाय फोर आ जाएगा। यस, जरा इस इंटरवल को देखें कि कहां से कहां तक एंगल चल रहा है, तो मेरे बच्चे आप क्या पाएंगे, ये रहा minus of pi by four, जब आप इसको घूम के आएंगे ऐसा ये आ गया जीरो, यहां आ गया पाई, यहां आपके पास थ्री पाई बाय टू और फिर ये टू पाई से पाई बाय फोर पहले ये seven pi by four. Okay, यानी आप यहां ऐसे घूम के आ रहे हैं। अब इस पूरे एक सिंगल रोटेशन है, आप देखो पूरा का पूरा इस सिंगल रोटेशन में साइन कहाँ पॉजिटिव होता है, सभी ज्ञानी लोगों को पता है कि यहां और यहां होता है। ओके, इसका मतलब क्लियर है कि इसका सोल्यूशन क्या, इसका सोल्यूशन है कि a greater than equals to zero less than equals to pi. ओ, और a क्या है मेरे बच्चे, a तो अब हमें पता है कि हमने क्या एज्यूम किया था, pi x minus pi by four, ये जो है पाई या पाई से कम हो और जीरो या जीरो से ज्यादा हो। तो यहां से मेरे को x क्या मिलता है, जरा गौर से देखिएगा, ये पाई बाय फोर, वहां फाइव पाई बाय फोर, हम पाई कैंसिल कर देते हैं तो वन बाय फोर से फाइव पाई, हाँ वन बाय फोर से फाइव बाय फोर आ जाता है। यही तो है कौन, अल्फा बीटा, इस इनइक्वालिटी का सोल्यूशन ये। तो मेरे बच्चे अल्फा की वैल्यू मुझे वन बाय फोर दिख रही है, बीटा का वैल्यू फाइव बाय फोर दिखा है। हमें यहाँ हमारे भाई ने क्या मांगा है, बीटा माइनस अल्फा वन। तो इस क्वेश्चन का आंसर अब हमारे हाथ में हैगा और वो क्या है, वन।
तो भाई चक्रव्यूह सिर्फ इतना सा था कि यदि आप इसको डायरेक्ट शुरू हो जाएंगे तो कैलकुलेशन लेंदी हो जाएगी, सॉल्व नहीं होगा ये बिल्कुल नहीं है, लेकिन कैलकुलेशन बहुत लेंदी हो जाएगी। और यदि आप ये स्मार्टनेस दिखा लेते हैं कि इसे एक एंगल ले लेते हैं, करस्पॉन्डिंग बाकी एंगल कन्वर्ट करेंगे, तो देखिए क्योंकि हमें pi by two plus theta, three pi plus theta, pi plus theta, ये सब बहुत आसानी से सॉल्व करना आता है। इन इवन if किसके इक्वल आता है, वो किया हमने, हमें हमारा आंसर मिल गया। कैलकुलेशन कितनी आसान हो गई। और जिन लोगों ने इसे डायरेक्टली किया होगा बिना इस सब्स्टिट्यूशन के, वो इस बात को मान गए होंगे कि यार ये स्मार्टनेस है। जी हाँ, शर्मा जी के साथ रहोगे तो स्मार्ट हो जाओगे, हैंडसम हो ना हो स्मार्ट डेफिनेटली हो जाएंगे जी। हाँ मेरे बच्चे, तो चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ट्वेंटी नाइनटीन, 2019 का ये क्वेश्चन अभी हम देखेंगे क्या मजे लिए। क्वेश्चन बहुत आसान, लेकिन जो अपीयरेंस है वो खतरनाक। जैसा मैं हमेशा कहता हूं भाई, हमरे जैसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलने वाले हैं, दिखने में हद फर्जी लगेंगे, सामने खड़े होने का मन नहीं करेगा, जैसे हमारे सामने खड़े होने का हम हाँ हमें सुनने का मन नहीं करता। लेकिन जब आप यदि पेशेंस के साथ सुनेंगे और सामने खड़े हो जाएंगे तो लगेगा नहीं यार इतना बुरा इंसान नहीं है। बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन के लिए फीलिंग आएगी कि इतना बुरा क्वेश्चन नहीं है। देखिए कितना अजीबो गरीब सा एक्सप्रेशन या पूरा स्टेटमेंट दे दिया उसने हमें। एक मैच द कॉलम वाला क्वेश्चन था ये, और अप्रोप्रिएटली आंसर करना हो सब तो आप जानते ही हैं कि भैया उसने क्या कहा, एक पैराग्राफ दिया है one and two, let f x is equals to sine pi cos x, ये एफ एक्स है, एंड जी एक्स जो दे रखा है वो cos two pi sine x दे रखा है, कि ये दो फंक्शन है। ठीक, इसके बाद कहता है define for x greater than zero, कि भैया ये x ग्रेटर देन जीरो के लिए डिफाइन है, ध्यान रखना पॉजिटिव x की बात कर रहा है। Define the following sets whose elements are written in the increasing order, कि भैया ये कुछ सेट हैं जिनके एलिमेंट को इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा गया है। तो पहला सेट हमें कहा गया है f x equals to zero का, दूसरा सेट कहा गया है f dash x equals to zero के सोल्यूशंस का, तीसरा सेट कहा है g x equals to zero के सोल्यूशन का, और चौथा सेट है g dash x equals to zero के सोल्यूशन का। फिर कहता है एक लिस्ट वन लिस्ट टू है जिसमें कुछ ये एक्स वाई जेड डब्ल्यू की इंफॉर्मेशन है, आपको मैच कराना है। मैं क्वेश्चन को एक बार पूरा निगाह भर के देख लेता हूं, जैसा मैं हमेशा आप लोगों से भी कहता हूं कि भाई आखिर क्वेश्चन क्या चल रहा है। तो ये मेरा क्वेश्चन है बच्चे, यहाँ पे वो चारों सेट दिए हुए हैं, फिर यहाँ कुछ एक ये दिया है कि उस सेट के लिए कुछ एलिमेंट्स और ये कि ये जो है वो इसका सुपर सेट है, ये उसका सबसेट है, ये उसका सबसेट है, एपी में और एपी में नहीं है, ये सारी जानकारी है। अल्टीमेटली समझ में आता है कि ये चारों सेट मुझे निकालने, फिर क्वेश्चन तो ये मैच करवा रहा है, तो आई थिंक वो तो हम कर ही देंगे, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। यानी, यानी हमारा एम क्वेश्चन में आकर रह गया है ये। अब देखिए कितना लंबा चौड़ा क्वेश्चन, लेकिन आप देखो करवाया कुछ भी ऐसा बड़ा काम नहीं है। साइन जीरो, कॉस जीरो, उनका डेरिवेटिव जीरो, यही सब कराया। तो पेशेंस के साथ करना है, क्वेश्चन बहुत आराम से सॉल्व होगा। जी हाँ बच्चे, पहला कहता है कि f x equals to zero, तो चलिए f x equals to zero को सॉल्व करते हैं। F x equals to zero मेरे बच्चे sine of pi cos x equals to zero कह रहा है, यही कह रहा है ना, यही कह रहा है sine pi cos x equals to zero. और आपको पता है साइन जीरो कहाँ होता है, इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पाई पर। यस, यानी हमें समझ में आता है पाई इंटू कॉस एक्स जो है वो एन पाई जैसा होना चाहिए, जहां एन इंटीजर है। इस पाई को कैंसिल कर दें तो मेरे को दिखता है कि कॉस एक्स मुझे इंटीजर चाहिए, ओके। और कॉस एक्स की आपको पता है तीन इंटीग्रल वैल्यूज हाँ पॉसिबल हैं, कौन कौन सी, कि भैया जीरो हो सकता है, प्लस माइनस वन हो सकता है। अब कहाँ ऐसा होता है, आपको पता है कॉस जीरो होता है ऑड मल्टीपल ऑफ पाई पर, कॉस प्लस वन या माइनस वन होता है मल्टीपल ऑफ पाई पर, इवन मल्टीपल ऑफ पाई पर वन होता है, ऑड पर माइनस वन होता है। यानी यदि यहां से गौर किया जाए तो ये समझ में आता है कि x जो है वो कैसा हो जाएगा, समथिंग के पाई बाय टू, जहां k इंटीजर है। अब यदि k इंटीजर है तो आप देखो सारे के सारे सोल्यूशंस मिल गए आपको। k यदि आपने वन लिया तो पाई बाय टू मिल गया कॉस जीरो, k आपने टू ले लिया तो आपको पाई मिल गया कॉस माइनस वन, k थ्री ले लिया तो फिर कॉस जीरो, k आपने फोर ले लिया तो कॉस वन वाला भी कवर हो गया, k पाई बाय टू यानी आपको सारे सोल्यूशन दे दे रहा है। बस ध्यान रखना हमारे सोल्यूशन हमें पॉजिटिव चाहिए। तो बच्चे मेरे सेट x बन गया यहाँ से, ओके। ध्यान देना उसने ये भी कहा है कि आपको वैल्यूज इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखनी है। तो चलिए पॉजिटिव वैल्यूज लिखना शुरू करते हैं इंक्रीजिंग ऑर्डर में। तो मुझे दिखता है पाई बाय टू, फिर पाई, फिर थ्री पाई बाय टू, फिर two pi, five pi by two, फिर इसी तरह से three pi, seven pi by two, ऐसे ही चलेगा टिल इन्फिनिटी। लो जी मेरे को मेरा पहला सेट x मिल गया है। अब बतिया लेते हैं दूसरे सेट के बारे में कि आखिर वो क्या है। बच्चे दूसरे सेट में अब वो हमें y कह रहा है f dash x equals to zero, तो इसको डिफरेंशिएट कर देते हैं f dash x equals to zero. Differentiation आपको आता है क्या बनेगा, एक तो बनेगा कॉस पाई कॉस एक्स और साथ में चेन रूल लगाएंगे तो पाई कॉस एक्स का डेरिवेटिव आएगा पाई माइनस में pi sine x equals to zero. Definitely इसमें कोई दो राय दो राय नहीं है। और अब यदि आप दो राय नहीं है तो आप जानते हैं कि यहाँ पे मेरे को दो इक्वेशन मिल गई, एक तो मिल गया sine x equals to zero, दूसरा मेरे को मिल जाता है cos of pi cos x equals to zero. Okay, अब मेरे बच्चे गौर से देखिएगा, sine x equals to zero मुझे कहता है इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पाई।
डेफिनेटली यही कहता है। कॉस जीरो आप सभी को पता है कहाँ होता है, odd multiple of pi by two पर, यानी पाई कॉस एक्स जो है वो कैसा होना चाहिए, समथिंग टू, हाँ, n plus one pi by two, यानी कॉस मुझे वन बाय टू का ऑड मल्टीपल चाहिए। ओ कॉस वन बाय टू का ऑड मल्टीपल, और कॉस की औकात यानी रेंज जो है वो माइनस वन से प्लस वन है, तो यहाँ पे दो ही संभावना नजर आती है कि भैया कॉस जो है या तो प्लस वन हाफ होगा या माइनस हाफ होगा। बिल्कुल बात तो सही है। अब कॉस यदि प्लस माइनस हाफ है तो भी आपको पता है कॉस कहाँ कहाँ प्लस माइनस हाफ होता है। जी हाँ, pi by three, two pi by three, four pi by three, five, इसी तरह से फाइव पाई बाय थ्री, ऐसे चलेगा। चलेगा नहीं चलेगा? बिल्कुल चलेगा। यदि हम इसका जनरल सोल्यूशन लिखें तो वो भी जानते हैं cos square x is equals to half, तो आप सबको पता है two n pi plus minus pi by three आ जाएगा। यस, यहां पर आपके n pi plus minus pi by three, तो आपके पास एक्स आता है n pi plus minus pi by three. Game खत्म। अब सेट एक्स जहां सेट हाँ वाई जो है इसके सोल्यूशन लिखते हैं कि भाई यहां एक्स की फाइनल वैल्यू क्या क्या मिल रही है, तो लिख लेते हैं बाबू इंक्रीजिंग ऑर्डर में पॉजिटिव वैल्यू। तो सबसे पहली वैल्यू मुझे मिलेगी पाई बाय थ्री, यस। फिर मुझे मिलेगा, याद करो, two pi by three, yes. फिर मिलेगा मुझे पाई, फिर मिलेगा pi plus pi by three यानी फोर पाई बाय थ्री, फिर मुझे मिलेगा two pi minus pi by three यानी फाइव पाई बाय थ्री, यस। और यहाँ पे देखो तो फिर आता है सिक्स पाई बाय थ्री यानी टू पाई, ऐसे चलेगा। ओके, तो सेट एक्स और सेट वाई हमारे हाथ में है। चलिए मेरे बच्चे अब हम बात कर लेते हैं किसकी, सेट जेड की। जेड के लिए मुझे पता है कौन सा इक्वेशन सॉल्व करना है, जी हाँ, g x equals to zero. अब g x equals to zero तो देखिए जी एक्स एक्चुअली क्या है मेरे बाबू, ये है cos of two pi sine x, this is equals to zero, yes. और कॉस जीरो तो अभी अभी हमने वैसा किया है, तो हमें पता है कि भाई कॉस जीरो होता है पाई बाय टू के ऑड मल्टीपल पर, यानी two n plus one pi by two. लीजिए जी पाई को उड़ा देते हैं तो आपको दिखेगा साइन एक्स जो है वो कैसा आ गया, टू एन प्लस वन और आप देखिए वन बाय फोर, यानी साइन एक्स जो है वो वन बाय फोर का ऑड मल्टीपल होना चाहिए। और साइन एक्स की औकात माइनस वन से प्लस वन, साइन एक्स की औकात माइनस वन से प्लस वन है और आपको वन बाय फोर का ऑड मल्टीपल चाहिए, यानी भैया मेरे यहां से हम साइन एक्स क्या मिल रहा है, plus minus one by four plus minus three by four. इसके अलावा तो वन बाय फोर का कोई ऑड मल्टीपल साइन की हैसियत में ही नहीं है।
अब लेकिन बात यहाँ क्या आ गई, बात आ गई कि ये तो कोई स्टैंडर्ड एंगल नहीं देने वाला है हमें, कोई बात नहीं, हम इनवर्स की फॉर्म में लिख लेंगे, जरूरत पड़ी तो, नहीं पड़ी तो नहीं लिखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं कि भैया हमारा जो ये जेड वाला सेट है वो ऐसा है, चलो फिर भी, लेकिन अब हमने सॉल्व किया है तो इतनी सी मेहनत कर ही लेते हैं यार, कौन सा अभी हमारा एग्जाम है, हमें आंसर से मतलब नहीं, हमें पूरे सोल्यूशन से मतलब है, तो चलिए हम पूरा सॉल्व कर लेते हैं। देखिए plus minus one by four से आपको क्या मिलेगा, मैंने एक बहुत छोटा सा काम किया कि मैंने यहां पर थीटा ले लिया, क्या, sine inverse one by four, okay, और इसी तरह से फाई ले लिया sine inverse three by four, game खत्म। मैं अब सोल्यूशन लिखता हूं। सबसे पहले हमें बताया कि जीरो से लेके टू पाई में साइन ए के, हाँ जीरो से पाई में साइन एक इंक्रीजिंग फंक्शन है ना, ना जीरो से पाई बाय टू में इंक्रीजिंग है, पाई बाय टू से पाई में तो डिक्रीजिंग है, कोई बात नहीं। हमें इंक्रीजिंग फंक्शन तो इनिशियली फर्स्ट क्वाड्रेंट में इंक्रीजिंग है, तो वन बाय फोर वाली पहली पहले मिलेगी वैल्यू, थ्री बाय फोर वाली बाद में मिलेगी, फिर थ्री बाय फोर वाली पहले मिलेगी और वन बाय हाँ फोर वाली बाद में मिलेगी। यानी आपको जो एंगल मिलेगा वो कैसे मिलेगा, सबसे पहले थीटा मिलेगा, फिर आपको फाई मिलेगा, फिर आपको पाई माइनस फाई मिलेगा और फिर आपको पाई माइनस थीटा मिलेगा, ऐसे चलेगा। अब क्योंकि प्लस माइनस हाँ भी चल रहा है तो अगला वैल्यू मिलेगा आपको पाई प्लस थीटा, फिर मिलेगा आपको पाई प्लस फाई, यस यही चलता रहे। यहाँ थीटा फाई क्या है वो हम लिख चुके हैं। ये तो हो गया मेरे बच्चे आपके पास तीसरा वाला सेट भी खत्म। अब आते हैं चौथे सेट पर, और चौथा सेट क्या कहता है, जी हाँ फोर्थ सेट कहता है, हाँ कहता है बेटे, और वो कहता है g dash x equals to zero. इसको ठोकते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या मिलेगा, minus of sine two pi sine x, और टू पाई साइन एक्स को डिफ्रेंशिएट किया two pi cos x equals to zero. यहां से हमें फिर दो इक्वेशन मिली, कौन कौन सी, एक तो मिला cos x equals to zero, आप सभी को पता है x जो है वो odd multiple of pi by two होना चाहिए। फिर साथ ही साथ मेरे बाबू क्या मिलने वाला है, ये मिलने वाला है कि sine of two pi sine x ये जीरो होना चाहिए। साइन जीरो होता है इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पाई पर, तो यहां लिख लेते हैं कि this is k pi, k integer, pi cancel करते हैं तो आपको साइन एक्स क्या मिल गया, साइन एक्स मिल गया आपके पास यहां k by two, okay, integer by two, yes. अब साइन की हैसियत माइनस वन से plus one, integer by two, इसका मतलब समझ में आ रहा है कि यहां पे मेरे बच्चे साइन एक्स की वैल्यू क्या होगी, साइन एक्स की वैल्यू क्या हो सकती है इंटीजर बाय टू पर? हमारा पता है कि यहाँ पे साइन एक्स माइनस वन से प्लस वन चले, तो के जीरो ले लें, पॉसिबल है भैया। देखो यहाँ से हम तो एक काम करते हैं, हमें तो इंटीजर बाय टू करना है ना, और हमें पता है साइन एक्स की हैसियत माइनस वन से वन है, तो हम के की जो संभावना है, साइन एक्स की जो संभावना लेते हैं, के माइनस टू हो जाए साइन एक्स माइनस वन हो जाएगा, चलेगा। के माइनस वन हो जाए साइन एक्स माइनस हाफ हो जाए, चलेगा। के जीरो हो जाए साइन एक्स जीरो हो जाए, चलेगा। के वन हो जाए साइन एक्स हाफ हो जाए, चलेगा। के टू हो जाए साइन एक्स वन हो जाए, चलेगा। इसके आगे तो साइन एक्स की औकात से बाहर निकल जाएंगे। इसका मतलब क्लियर है, ये साइन एक्स की अलाउड वैल्यूज है। कौन कौन सी? जीरो प्लस माइनस वन और प्लस माइनस हाफ। देखिए मेरे बच्चे, sine x zero plus minus one होगा एन पाई बाई टू पर, odd multiple of pi by two पे साइन की वैल्यू प्लस वन माइनस वन मिलेगी, और even multiple of pi by two यानी इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पाई पर साइन का वैल्यू जीरो मिलेगा। यस, अब प्लस माइनस हाफ वाला और है तो उसे भी कवर कर लेते हैं। प्लस माइनस हाफ कहता है कि भैया पाई, हाँ यहाँ प्लस माइनस हाफ कहेगा कि n pi plus minus pi by six. Okay yes, यही तो होता है, यही तो होता है कि sine x is equals to plus minus half बोला हुआ है। अब साइन एक्स यदि प्लस माइनस हाफ बोला है तो आप सबको पता है कि भैया चारों क्वाड्रेंट में सोल्यूशन आ रहे हैं, और कौन से आ रहे हैं? पाई बाय सिक्स एंगल पे, तो आपको पाई बाय सिक्स मिलेगा, pi minus pi by six मिलेगा, पाई प्लस पाई बाय सिक्स मिलेगा, two pi minus pi by six मिलेगा, यानी n pi plus minus pi by six. अब जरा इस सेट पे गौर करते हैं, सारे odd multiple of pi by two चलेंगे तो, तो यहाँ भी आ गए, देखो आप, हाँ यहाँ तो ऑड इवन सभी आ गए, और यहाँ पे पाई बाय सिक्स वाले की हाँ क्या कहते हैं n pi plus minus pi by six वाले भी चलेंगे। तो यहाँ सेट क्या बन जाएगा, सबसे छोटा सोल्यूशन हमें क्या मिलने वाला है? जी हाँ मेरे बच्चे, पाई बाय सिक्स मिलेगा, फिर इसके बाद पाई बाय टू मिलेगा, फिर इसके बाद pi minus pi by six यानी फाइव पाई बाय सिक्स मिलेगा, फिर पाई मिलेगा, फिर pi plus pi by six यानी सेवन पाई बाय सिक्स मिलेगा, फिर आपको थ्री पाई बाय टू मिलेगा, फिर आपको two pi minus pi by six मिलेगा, yes two pi minus pi by six यानी इलेवन पाई बाय सिक्स मिलेगा, और फिर आपको टू पाई मिलेगा। यही चलता रहेगा। लीजिए जी, सारे सेट आ गए। अब देखो क्वेश्चन में कोई बहुत बड़ा ज्ञानी वाला काम नहीं था, कोई बहुत बड़ा कॉन्सेप्चुअल काम नहीं था, सीधा सीधा साइन जीरो कॉस जीरो करवा रहा है बस। अब यदि साइन जीरो कॉस जीरो ही करवाए trigonometric equations के चैप्टर से, तो भाई समझ लो इससे आसान तो कुछ वो दे ही नहीं सकता आप। वही किया। अब यदि आपने पेशेंस के साथ ये निकाल लिया, पेशेंस लूज नहीं किया, यहाँ इसके दे, इसको देख के डरे नहीं, तो आप देखिए आगे के दो क्वेश्चन के आंसर मिलने वाले हैं आपको। दो क्वेश्चन है यहाँ पर इसके, और दोनों आप एक ही झटके में आंसर कर देंगे। चलिए तो मेरे बच्चे हम शुरू होते हैं क्वेश्चंस का आंसर करने के लिए।
वो कहता है ये कि भैया ये जो है ये किसका सबसेट है, pi by two, three pi by two, four pi, seven pi, ये किसमें आ रहा है, जरा गौर से देखते हैं। देखना कौन कौन से एंगल के रहे, pi by two, three pi by two और फोर पाई, सेवन पाई, किस किसमें आ रहे हैं। तो भैया देखो आप pi by two, pi by three तो हमें दिख रहा है, एक तो इसमें आ रहा है, इसमें फोर पाई सेवन पाई इसमें आएगा, एक्स में आएगा, डेफिनेटली आएगा। इसमें आएगा क्या, pi by two, pi by three और फोर पाई सेवन पाई, इसमें भी आएगा। देखो आप इसमें भी पाई बाय टू के सारे मल्टीपल आ रहे हैं और सारे इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पाई भी आ रहे हैं। यानी हमारा जो पहला वाला है वो आप देखेंगे जो दिया है वो W में भी है और वो X में भी है, बाकी जगह वो नहीं है। तो हमें ये समझ में आता है कि E भाई जो है ना वो सबसेट है X का भी और W का भी, यानी वन और फोर। ओ इसके लिए वन और फोर आ गया, मतलब यस वन भी आएगा फोर भी आएगा। अभी हम सिर्फ मार्क करते हैं। फिर कहता है कि इसी तरह से ये वाले सारे चेक कर लेते हैं, pi by six, seven pi by six, thirteen pi by six, ये किसमें आ रहे हैं, इसको देखते हैं बेटा। तो हमें दिखता है pi by six, seven pi by six, thirteen pi by six, ये तो मुझे आखिरी वाले में दिख रहा था, यस यही आएगा, यानी ये डब्ल्यू में आएगा, बाकी कहीं नजर नहीं आ रहा। ओके इसका मतलब क्लियर है, ई सबसेट हैगा डब्ल्यू का, डब्ल्यू यानी फोर्थ का। ओके फिर pi by three, two pi by three, pi, हाँ देखिए पाई बाय थ्री के मल्टीपल और इंटीग्रल मल्टीपल, देखिए पाई बाय ये रहा जी, ये रहा, ये रहा, ये रहा, यहाँ पे मिलेगा हमें, यहाँ मिलेगा, और यहाँ पे ये है जी वाई, तो हमें दिख रहा है मेरे बच्चे वाई, वाई वाला, तो ये सबसेट है वाई का, और वाई है जी second. Okay is it, yes. Last वाला पाई बाय सिक्स और three pi by four, pi by six और थ्री पाई बाय फोर यहाँ कहाँ देखने को मिल रहा है, इसमें देखना है क्या पाई बाय फोर तो हमें कहाँ देखने को मिलेगा, कहीं मिला था क्या पाई बाय फोर? ना नहीं यार, ये आया था ना, ना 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 पाई बाय फोर नहीं आया। ओके तो पाई बाय फोर कहीं पर भी देखने को नहीं मिल रहा है भाई, देखो आप नहीं मिल रहा है ना, बिल्कुल नहीं मिल रहा है पाई बाय फोर तो कहीं पर भी देखने को। पाई बाय सिक्स मिल रहा है, थ्री पाई बाय फोर नहीं मिल रहा है, तो पाई बाय तो ये हमें नहीं दिख रहा है कि किसी का भी सबसेट है, इसको अभी हम छोड़ देते हैं, बाकी देखेंगे बाद में ऑप्शंस क्या कह रहे हैं उसके हिसाब से। एक और चीज, an arithmetic progression, not an arithmetic progression. आप देखो इनमें से कौन सा एपी में है, आपको दिख रहा है क्या कोई एपी में? ये दिख रहा है एपी में, देखो आप, हाँ ये तो एपी में है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ये तो एपी में है। ये है क्या एपी में? Pi by three, two pi by three, three pi by three, four pi by three, five pi by three, six pi by three. ओ भाई साहब ये भी एपी में है, ये है क्या एपी में? ना, ये नहीं दिख रहा साफ साफ, इसका मतलब क्लियर है। यहाँ से देख लो भैया एपी में तो नहीं है, ये फाइव पाई बाय सिक्स है, इसको देखें तो ये थ्री पाई बाय सिक्स, तो पाई बाय देखो मजेदार, pi by six, three pi by six, five pi by six, seven pi by six, ना अब ये पाई ने यहाँ खेल बिगाड़ दिया, ये नहीं आएगा। इसका मतलब ये एपी में नहीं है, क्योंकि यहाँ से यहाँ आ रहे हैं तो पाई बाय सिक्स और थ्री पाई बाय सिक्स, तो टू पाई बाय सिक्स का डिफरेंस दिख रहा है, यानी पाई बाय थ्री का डिफरेंस दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे आके वो गड़बड़ हो जा रहा है। यहाँ थ्री पाई बाय सिक्स से फाइव पाई बाय सिक्स आ रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पाई पे आके गड़बड़ हो रहा है, यानी ये हमें दिख रहा है कि एपी में नहीं है। तो एपी में हमारा एक्स और वाई है, तो चला चलिए जी इसको भी मार्क कर लेते हैं। एपी में एक्स आएगा यानी वन आएगा और वाई आएगा यानी टू आएगा। Okay, not an arithmetic progression. बाकी हमें पता है कि चारों के बाकी जो हमारे कौन कौन से हैं, देखिए एक्स और वाई को छोड़ के बाकी दोनों हमारे एपी में नहीं है, तो हमारा डब्ल्यू और जेड एपी में नहीं है, तो यहाँ लिख लेते हैं डब्ल्यू और जेड। डब्ल्यू का मतलब हो गया मेरे भाई फोर्थ, जेड का मतलब हो गया थ्री। ओके, ये हमारा हमने सारा मैच करवा लिया जी। अब एक एक करके आंसर करते हैं। फर्स्ट वाले का आंसर क्या कहता है, which of the following is only the correct combination, correct combination. वो कहता है second Q T, second Q T check कर लेते हैं भाई, सेकंड वाई क्यू, हाँ बिल्कुल टी, और टी जो है सेकंड क्यू टी, सेकंड वाले का क्यू और टी, हाँ देखो क्यू और टी बिल्कुल मैच कर रहा है, सेकंड वाला क्यू और टी दोनों जगह है, तो बिल्कुल पहला वाला ऑप्शन तो हमें सही दिख रहा है। एक बार देख लेना क्यू और टी, हाँ सेकंड वाला हमारा हमारा पहला वाला ऑप्शन सही दिख रहा है। फिर कहता है one P R, one P R, तो वन पी आर देख लेते हैं बच्चे, वन का पी और आर दोनों में क्या वन, ना नहीं ये गलत हो गया। फिर अगले पे आते हैं one Q U, one Q U ये भी गलत हो गया, one Q U, yes one Q U जो है हमें गलत दिख रहा है, बिल्कुल गलत हो गया जी, वन क्यू यू। फिर आते हैं बच्चे कौन सा, फिर है two R S, two R S, two R S की बात करें तो ओए कहाँ गया टू आर एस, ये रहा टू का R S, R S, S में टू नहीं है, आर में टू नहीं है, ये भी गलत हो गया, यानी हमारा पहला वाला आंसर सही है बाबू। ठीक है, देखो कितना आसान हो गया क्वेश्चन एक बार लिखने के बाद। इसके बाद कहता है which of the following is only correct combination, यहाँ कहता है थर्ड का पी क्यू यू, यू तो हमारा किसी के साथ आया ही नहीं था, तो यहाँ फोर्थ का पी आर एस, ये चेक कर लेते हैं, फोर्थ का पी आर एस है क्या, फोर्थ का पी आर एस, जो है पी आर एस, पी में फोर्थ है, आर में फोर्थ है, नहीं नहीं हाँ फोर्थ है और एस बिल्कुल ठीक है जी, ये हमें दिख रहा है, दिख रहा है, बनता है बनता है बनता है भैया, बनता है, ये वाला बनता है फोर्थ का पी आर एस। फिर इसको चेक कर लेते हैं, थर्ड का आर यू और फोर्थ का क्यू टी, थर्ड का आर यू, फोर्थ का क्यू टी, फोर्थ का क्यू टी मतलब ही नहीं है जी, क्यू में डब्ल्यू नहीं है, ओके। और फिर एक और जो हमारा कौन सा था वो भी देख लेते हैं, ये है थर्ड का आर यू, यू तो किसी में था ही नहीं, ओके, यानी हमारा आंसर आ गया बाबू ये वाला। तो क्वेश्चन को सॉल्व किया बस पेशेंस के साथ, साइन जीरो कॉस जीरो का काम किया, कॉम्बिनेशंस जो हमारे सेट आगे वो आगे उनको हमने मैच करा लिया और अब हमारे पास दोनों क्वेश्चन के आंसर हैं। चलिए जी आगे बढ़ते हैं बच्चे, और अगला क्वेश्चन जो हमारे पास आ जाता है वो ये रहा। अब इस क्वेश्चन की यदि बात की जाए कि भाई ये कहता है, ये है 2016 का क्वेश्चन कि एस एक सेट है जो माइनस पाई से पाई वाली एक्स की वो वैल्यूज दे रहा है, वो भी उसमें zero plus minus pi by two नहीं है। और फिर कहता है कि the sum of all distinct solutions of the equation this, कि एस में इस इक्वेशन के जितने भी सोल्यूशन हैं उन सब का सम बताना है। बता देते, कोई दिक्कत नहीं है, सच इक्वेशन तो बड़ी आसान सी दिख रही है, सॉल्व हो जाएगी बड़ी आसानी से। क्या दिख रहा है आपको? सेक कॉसेक दिख रहा है, टेन कॉट दिख रहा है, तो कुछ भी ऐसी परेशानी वाली चीज तो मुझे नजर ही नहीं आ रही है। तो क्या होगा देखो बेटा, सॉल्व करते हैं। यहां पर आपके पास बन जाता है root three upon cos x plus one by sine x, yes is equals to यहाँ पे टू, मैं इसको इधर ले जाता हूँ, कॉट एक्स यानी cos x upon sine x minus tan x यानी sine x upon cos x. Okay, जरा गौर से देखिएगा बेटा क्या बन जा रहा है, root three sine x plus cos x upon sine x into cos x, और यहां से आपके पास क्या आ गया, यहां से आपके पास two times of cos square x minus sine square x upon sine x cos x. Okay, अब जरा देखिए वो कह रहा है x ना तो जीरो है ना plus minus pi by two है, इसका मतलब ये सारे टर्म तो कैंसिल कर सकते हैं हम। और यहाँ से मेरे पास इक्वेशन बचती है root three by two sine x plus cos x and this is equals to cos of two x, cos square minus sine square cos two x होता है, आपको पता है मेरे बच्चे। यहाँ पे भी वन बाई टू। अब देखिए ये यदि इसे हम कॉस पाई बाई थ्री लिख दें, इसे साइन पाई बाई थ्री लिख दें, तो ये कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला बन गया, यानी cos x minus pi by three मेरे पास आ गया is equals to cos of two x. अब बाबू आप सभी को पता है कि cos theta is equals to cos alpha, इस इक्वेशन के सोल्यूशन क्या होता है कि भैया theta is equals to two n pi plus minus alpha यानी टू एक्स।
ये मेरे पास आ गया। अब बस आप ले लो, जब हम इसमें प्लस ले लेते हैं तो यहाँ पर मेरे पास जब हमने प्लस लिया तो मेरे पास क्या आ जाता है, मेरे पास आ जाता है कि x plus two n pi plus वाले केस में is equals to minus pi by three, यही आ गया, यस आ गया। तो यहाँ से x मेरे पास क्या आ गया बेटा, x मेरे पास आ गया minus of two n pi minus pi by three. वैसे तो मेरे को कोई ऐसे बड़ा काम नहीं करना है क्योंकि मुझे दिख रहा है कि माइनस पाई से पाई में ही जाना है, इसके अलावा मुझे कुछ चाहिए नहीं। तो यहाँ से मैं सोल्यूशन लिख लेता हूँ। मैं साफ देख रहा हूँ कि जब x की n की वैल्यू मैं वन ले लूँ तो ये माइनस पाई को क्रॉस कर जा रहा है। n का वैल्यू यदि मैं माइनस हाँ जीरो ले लूँ तो n का वैल्यू जीरो लेता हूँ तो यहाँ से मुझे एक सोल्यूशन मिलता है minus of pi by three. N integer है, ध्यान दीजिएगा, पहले मैंने वन लिया तो वो हाँ माइनस पाई से क्रॉस कर गया, फिर मैंने जीरो लिया तो माइनस पाई बाय थ्री आ गया। अब मैं माइनस वन ले रहा हूँ, ठीक है, टू, हाँ देखो जीरो वन, टू पर हमें पता है टू पे क्या होने वाला है कि भाई वन पे हमें क्रॉस कर गया, टू पे क्रॉस करेगा तो जीरो पे। अब आ रहे हैं माइनस वन पे, माइनस वन पे बन गया plus two pi, plus two pi minus pi by three आपके पास क्या बन जाएगा, two pi minus pi by three यानी फाइव पाई बाय थ्री बन गया। यस बिल्कुल बन गया, लेकिन फाइव पाई बाय थ्री तो मेरे बच्चे पाई को क्रॉस कर गया। ओ इसका मतलब तो यहाँ पर आपको साफ दिख रहा है कि जब आप n की वैल्यू वन ले रहे हैं तो नहीं मिल रहा है सोल्यूशन, n का वैल्यू जीरो ले रहे हैं तो माइनस पाई बाय टू मिल रहा है, और n minus one ले लिया तो आपको two pi plus pi by three नजर आ रहा है, वो आपके पास टू पाई हाँ two pi minus pi by three मिल जा रहा है, फाइव पाई बाय थ्री, ये भी आपको पाई से क्रॉस कर गया, यानी ये सोल्यूशन भी मेरे काम का नहीं है, यानी यहां से तो सिर्फ माइनस पाई बाय थ्री मिल रहा है मेरे भाई। यस, फिर अगली वाली पॉसिबिलिटी क्या है वो देख लेते हैं। जब हम यहाँ माइनस लेते हैं, यहाँ माइनस लेते हैं तो three x is equals to आपके पास आ जाएगा two n pi plus pi by three. Yes, और यहां से x आपके पास आ गया और वो आ गया two n pi by three plus pi by nine. Yes, अब हमें सोल्यूशन लिखना है माइनस पाई से प्लस पाई में। तो बच्चे जब मैं यहां पर लेता हूं कि यहां मैंने ले लिया माइनस थ्री, एन की वैल्यू, एन की वैल्यू माइनस थ्री ले रहा हूं तो मुझे क्या दिख रहा है माइनस सिक्स, हाँ minus two pi, minus three लिया तो आपको minus two pi plus pi by nine, मुझे दिख रहा है माइनस पाई से आ, हाँ आगे निकल गया, मतलब ही नहीं है। तो n का वैल्यू जब हम यहाँ पे माइनस टू ले रहे हैं तो minus four pi by three, minus four pi by three actually हो जाएगा minus of twelve pi by nine, minus twelve pi by nine plus pi by nine, minus eleven pi by nine, ये भी माइनस पाई को क्रॉस कर गया। ओके, यानी माइनस वन पहली वैल्यू हो सकती है जहां से हमें आंसर मिले। माइनस वन पे minus two pi by three बन रहा है, यानी minus of six pi by nine, minus six pi by nine plus pi by nine, यानी मेरा पहला वैल्यू मिल रहा है minus five pi by nine. Yes, n equals to zero पे मुझे पाई बाय नाइन मिल जा रहा है। n equals to one लेते हैं तो मुझे दिखता है कि टू पाई बाय थ्री यानी six pi by nine, six pi by nine plus pi by nine, जी हाँ ये सेवन पाई बाय नाइन, ये सोल्यूशन भी मेरे काम का है। और इसके बाद जो सोल्यूशन आएगा वो क्रॉस कर जाएगा पाई को, यस वो पाई को क्रॉस कर। तो ये चार सोल्यूशन मेरे काम के हैं, इनका सम उसने पूछा है, तो भैया सबको पाई बाय नाइन में बदल देते हैं। ये माइनस पाई बाय थ्री को minus three pi by nine बोल सकता हूँ, यस। तो बच्चे मेरे यहाँ दिख रहा है सात और एक आठ, आठ और आठ जीरो आ गया। ओ तो सम ऑफ सोल्यूशन यहाँ जीरो, सी वाला आंसर ये आ गया। तो यहाँ इक्वेशन कोई बहुत बड़ी नहीं थी, आपको कॉन्शियसली माइनस पाई से प्लस पाई में सोल्यूशन पकड़ने थे, और माइनस पाई से प्लस पाई में जैसे आपने सोल्यूशन पकड़े वैसे आप सब आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखिए फिर एक आसान क्वेश्चन, किसी तरह का कोई चक्रव्यूह नहीं है मेरे भाई। आते हैं जी अगले पर, अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, फिर देखिएगा आप, बहुत ही आसान क्वेश्चन आपको फिर नजर आएगा। The number of distinct solutions of the equation five by four cos square 2x plus cos 4 plus sin 4 plus cos 6 plus sin 6। देखिए ये है तो आप ट्रिगो में रट लेते हैं कि किसके इक्वल होता है। यस, ये आप सभी का याद किया हुआ है। क्या है मेरे बच्चे, तो पहला टर्म तो five by four cos square two x। आपको ये पता है cos 4 plus sin 4 को क्या लिखते हैं, cos 4 plus sin 4 आप सभी को पता है कि ये बनता है one minus two sine square x cos square x, यही है ना, बिल्कुल यही है बाबा। और फिर ये भी आपको पता है, ये भी होता है आपका one minus three sine square x cos square x is equal to two. अब कुछ लोग कहेंगे बाबा हमने तो नहीं याद किया है। अरे भाई आपको याद है, बस आप अभी आप किसी तरह का पेन लेना नहीं चाह रहे हैं मेरे बच्चे। ये जो है इसको आप sine square plus cos square का whole square minus of two sine square cos square लिख सकते हैं। भाई a square plus b square है तो ए प्लस बी का whole square minus two a b लिख सकते हैं, और sine square plus cos square one है। कुछ ऐसा ही इसके साथ किया जा सकता है कि इसे आप cos square plus sine square का क्यूब लिख दें, okay, minus three sine square cos square into sine square plus cos square लिख दें, ये वन हो गया, ये भी आ गया, सभी को याद था, डायरेक्ट लिख दिया। अब डायरेक्ट लिख दिया बच्चे तो ये आपके पास क्या हो गया, ये टू और ये टू उड़ गए, ओके ये तो गेम हो गया। यस, यहां से आपके पास क्या है, five by four cos square two x, yes, इसको साइड ले आते हैं। अब देखिएगा यहां पर क्या होने वाला है, यहां पे आपके पास ये है फाइव, देखो आप five sine square x cos square x. Okay बिल्कुल। अब जरा गौर से देखिएगा, इसमें भी यदि मैं फोर दे दूं तो ये क्या बन जाएगा, ये two sine x cos x का होल स्क्वायर बनेगा। अरे वाह, मजा आ गया। तो इसका मतलब ये फाइव बाय फोर और ये फाइव बाय फोर उड़ गए, आपके पास क्या आ गया, कॉस स्क्वायर टू एक्स आ गया। यस मेरे बच्चे, यहां पर क्या आ गया, two sine x cos x, ये तो आपको पता है साइन टू एक्स है, तो यानी यहां आ गया sine square of two x. Yes बिल्कुल आ गया। और ये आ गया तो भाई इक्वेशन कितनी जबरदस्त मिली है आपको, tan square two x is equals to one. ओ अब क्या पूछ रहा है कि जीरो से टू पाई में इसके नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट सोल्यूशन निकालने हैं लल्ला। तो मेरे बच्चे x यदि जीरो से टू पाई है तो टू एक्स कहां से कहां तक होगा, जीरो से फोर पाई। और जीरो से फोर पाई में टेन आपको क्या चाहिए, प्लस माइनस वन। मेरे बच्चे आप सब तो सभी ज्ञानी समझदार पढ़े लिखे लोग हैं, ये पाई बाय फोर, ये थ्री पाई बाय फोर, ये फाइव पाई बाय फोर, ये सेवन पाई बाय फोर, यहाँ और यहाँ टेन की वैल्यू वन, यहाँ और यहाँ टेन का वैल्यू माइनस वन। और मेरे को यात्रा कहाँ से कहाँ तक करनी है, मेरा एंगल टू एक्स जीरो से फोर पाई, तो मैं जीरो से चलना चलना शुरू करता हूँ, फोर पाई तक चलता हूँ। कितनी बार इन सोल्यूशन से मेरी मुलाकात होती है उतने ही सोल्यूशन हो जाएंगे। तो मेरे बच्चे मैंने घूमना शुरू किया, जीरो से घूमा टू पाई तक, चारों से एक एक बार मुलाकात हो गई। जी हाँ, ये जीरो, ये टू पाई, और फिर टू पाई से फोर पाई घूमा, ओके, चारों से एक एक बार और मुलाकात होगी, यानी हर सोल्यूशन से दो दो बार मुलाकात हो रही है। तो आपको चार सोल्यूशन दो दो बार मिल रहे हैं। मेरे बच्चे कितने नंबर ऑफ सोल्यूशन आ गए, आठों आ गए, आठ, एट। अब आप देखिए कितना आसान क्वेश्चन था, इजंट इट? यस। आगे बढ़ते हैं और हमारे अगले इस सेशन का एक और क्वेश्चन, ये अच्छा क्वेश्चन 2014 में ये क्वेश्चन ठीक आया था थोड़ा सा, हालांकि जब इसको तरीके से सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको दिखेगा ये भी आसान है, लेकिन इसमें उलझे थे लोग, इसमें अलग अलग तरह से लोगों ने पता नहीं क्या क्या ज्ञान लगा दिया था। ज्ञान लगाने की जरूरत यहाँ ज्यादा नहीं है। क्या करें, वो कह रहा है जीरो से पाई में इस इक्वेशन के सोल्यूशन कितने हैं ये जानकारी देनी है, तो सॉल्व करना है सिंपल। मेरे बच्चे मुझे दिख रहा है क्या करते हैं, sine x sine two x को क्या लिख दें, four sine x cos x, sine three x को क्या लिख दें, three sine cube x minus four, sorry three sine x minus four sine cube x, three sine x minus four sine cube x, ये इक्वल्स टू थ्री। ये इक्वेशन है मेरी। इस इक्वेशन के नंबर ऑफ सोल्यूशन बता दें।
अब यहाँ पे आपको दिख रहा है कि साइन एक्स कॉमन आ रहा है लेफ्ट साइड में, ले लेते हैं मेरे बच्चे, साइन एक्स कॉमन ले लिया, बचा क्या मेरे पास, यहां से बचा फोर साइन स्क्वायर एक्स, यहां से बचा four cos x, four cos x, यहां से आपको माइनस टू दिख रहा है, yes is equals to three, बात तो बिल्कुल ठीक है। अब मेरे को ये चीज जो है ना ये सिंप्लीफाई करनी पड़ेगी। मुझे एक चीज समझ में आती है कि यार ये जो है इसे यदि कॉस में बदल दिया जाए तो ये वाला कॉस में क्वाड्रेटिक बन जाएगा, और इसी थॉट के साथ मैं इसमें आगे बढ़ रहा हूँ कि मैंने इसे लिखा four minus four cos square, तो फोर माइनस टू से तो ये टू बन गया, minus four cos square x आ गया और प्लस में फोर कॉस एक्स आ गया। अब यहां से बच्चे क्या दिख रहा है कि यहां से फिर एक बहुत छोटा सा ज्ञान दिख रहा है कि टू माइनस ये मुझे दिखता है four cos square x minus four cos x, लीजिए इज इक्वल्स टू थ्री। ये मुझे परफेक्ट स्क्वायर बनता हुआ नजर आ रहा है। यस, यदि मेरे पास यहां वन आ जाए प्लस में तो मुझे ये two cos x minus one का होल स्क्वायर दिख रहा है, तो एक वन की कमी थी, बैलेंस कर दिया वन को लगा के, ओ यस, यानी प्लस वन माइनस वन क्या परफेक्ट स्क्वायर बन गया मेरे बाबू। ये बन गया साइन एक्स, और यहां आपके पास क्या आ गया, यहां आ गया आपके पास three minus two cos x minus one का whole square is equals to. लोगों ने, मैंने क्यों कहा कि ये क्वेश्चन कुछ अच्छा था, लोगों ने इसमें क्या किया, इसको पूरा इस थ्री को भी यहां लाके फैक्टराइज करने की कोशिश की। लोगों ने एक तरह से ये मान लिया कि इसके कुछ सोल्यूशन आने वाले हैं, और वो कब मिलेंगे, जब मैं कुछ फैक्टर्स कर लूंगा और मुझे ऐसा दिखेगा भाई x into y into z is equals to zero, तो मैं x zero y zero z zero करके सोल्यूशन निकालूंगा। जबकि यहाँ पे वो फैक्टराइजेशन नहीं करना था। वो फैक्टराइजेशन क्यों नहीं करना वो अब आपको यहाँ से दिखेगा कि इस थ्री को यदि आपने छेड़ा तो आप उलझ जाओगे, और ऐसा बहुत सारे बच्चों ने किया था और वो उलझ गए थे। करना क्या है, करना इतना सा है कि भाई यहाँ के ज्ञान लगाना है। ये जो साइन एक्स है ना, इसकी हैसियत है माइनस वन से वन, बिल्कुल, और हमारा ये जो भाई ये परफेक्ट स्क्वायर, ये आपको पता है कि ये जीरो से कुछ जाएगा, ये अपनी मैक्स, ये मिनिमम वैल्यू तो जीरो लेगा जब कॉस एक्स हाफ हो जाएगा, ये मैक्सिमम वैल्यू नाइन लेगा जब कॉस एक्स की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी, तब उसका स्क्वायर कितना हो जाएगा, माइनस थ्री का नाइन। यानी ये जो भाई है ये जीरो से नाइन जाएगा, ये जीरो से नाइन जाएगा, इसमें यदि आपने माइनस से मल्टीप्लाई किया तो माइनस नाइन से जीरो जाएगा, उसमें आपने थ्री ऐड कर दिया तो ये जो है ये माइनस सिक्स से लेके थ्री जा रहा है।
अब आप यदि देखेंगे तो यहां पर आपको क्या दिखेगा कि भाई ये प्रोडक्ट जो है ना वो थ्री कब होगा, प्रोडक्ट थ्री कब होगा, क्योंकि एक चीज हमें और ध्यान रखनी है। अब प्रोडक्ट थ्री की दो संभावनाएं नजर आती हैं कि ये माइनस थ्री हो जाए, माइनस वन हो जाए, और इसी तरह से यहां पर ये क्या हो जाए, ये थ्री हो जाए, वन हो जाए। लेकिन जरा गौर से देखो, ओ यानी वो जो एक पॉसिबिलिटी है, कौन सी पॉसिबिलिटी कि ये माइनस वन हो जाए, माइनस थ्री हो जाए, वो खत्म कर दी उसने। क्यों? उसने एक्स जीरो से पाई देते ही आपसे कह दिया कि भाई ये नहीं होगा। क्यों? इस केस में प्रॉब्लम है क्योंकि साइन सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू देगा, यानी यहां पर ये कॉस को तो उसने माइनस, देखो जीरो से पाई में कॉस तो माइनस वन से प्लस वन सारी वैल्यू ले रहा है, यानी ये वाली की रेंज तो हमने सही लिखी है, ये जो है ना ये गड़बड़ हो जाएगा, और ये गड़बड़ होके क्या हो जाएगा भाई साहब, कुछ तो गड़बड़ हो गया, हम इसको दोबारा सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि ये तो जो है यहाँ पर गेम हो गया है जी हमारे साथ। कोई नहीं, हम दोबारा लिख देते हैं बेटा। यहाँ पे हमारे पास पता है कि क्या हमने, क्योंकि सॉल्व तो कर ही लिया है, अब आप जो भी आया उसको लिख देते हैं कि हमारे पास ये आ गया था sine x three minus two cos x minus one का होल स्क्वायर आ गया इज इक्वल्स टू थ्री। आप चाहें तो वापस लिख भी सकते हैं कि हम, हाँ जब फॉर्मूला लगाएंगे तो यहाँ साइन एक्स आ जाएगा, यहाँ माइनस थ्री साइन एक्स तो आपके पास ये आ जाएगा minus three sine x minus sine x, तो माइनस टू आ गया था एक तो, यहाँ से हमारे पास प्लस में फोर कॉस एक्स आ गया था, और यहाँ जो हमारे पास बचा था फोर साइन क्यूब एक्स, तो फोर साइन क्यूब एक्स में हमारे पास फोर साइन स्क्वायर एक्स आ गया था। हमने इसको कॉस में कन्वर्ट किया, रिलेशन आ गया था हमारा। तो जैसा मैंने कहा कि भाई ये जो साइन एक्स है, ये अब हमें एक चीज समझ में आती है कि ये साइन एक्स कहाँ से कहाँ तक चलेगा बेटा। ये साइन एक्स जो है वो सिर्फ और सिर्फ हमारा यहाँ चलेगा कि ये जीरो से वन चलेगा बिकॉज ऑफ जो है जीरो से पाई, और इसको हम देख ही चुके थे कि ये कहाँ से कहाँ तक चलेगा, माइनस सिक्स से लेके थ्री। अब आपको देखिए ये वैल्यू थ्री चाहिए तो एक ही संभावना नजर आ रही है, वो संभावना कौन सी नजर आ रही है, वो संभावना नजर आ रही है जब ये वन हो जाए थी, यानी ये दोनों ही अपनी अपनी मैक्सिमम वैल्यू ले लें तभी पॉसिबल है, अदरवाइज तो पॉसिबल नहीं। यस, तो जब यहां दोनों अपनी मैक्सिमम वैल्यू लेंगे इसका मतलब क्लियर है ये वन हो जाए और ये वैल्यू थ्री हो जाए, यानी हमारे पास यहां से क्या समझ में आता है कि भैया दोनों अपनी मैक्सिमम वैल्यू ले, साइन एक्स वन हो जाए और ये कितना हो जाए थ्री, ये थ्री होने के लिए कॉस एक्स को हाफ होना पड़ेगा, देखो आप, क्योंकि ये थ्री होने के लिए इसे जीरो होना पड़ेगा और ये जीरो यानी कॉस एक्स हाफ। अब आप देखो क्या ये दोनों भाई एक साथ हो सकते हैं, जहां साइन एक्स वन होता है वहां कॉस जीरो होता है, यानी sine x one cos x half एक साथ संभव ही नहीं है, इसलिए there is no solution of this equation. और इसमें मैंने कहा ना कि लोग इसीलिए फंसे क्योंकि फैक्टराइज करके सोल्यूशन निकालने का प्रयास किया। यहां इस क्वेश्चन की ब्यूटी यही थी कि आपको यहां से रेंज पकड़ के निकालना था, और उसमें भी ये बात का ध्यान ना रखा ना तो गेम फिर फिर हो जाएगा। मैंने आपको वो भी दिखाया। चलिए बच्चे, हम हमारे सेशन के आखिरी क्वेश्चन पे आते हैं। 2011 का क्वेश्चन है और क्वेश्चन क्या कहता है, P एक सेट है जिसमें हर वो थीटा है जहां sine theta minus cos theta root two cos theta के बराबर है। Q एक और सेट है जो हर उस थीटा को लिए हुए है जिसमें sine theta plus cos theta root two sine theta के बराबर है। बी टू सेट्स, और फिर वो कह रहा है P और Q में रिलेशन कह रहा है कि भाई P सबसेट है Q का, Q माइनस P जो है वो Q के इक्वल नहीं है, Q सबसेट है P का या नहीं है, P सबसेट Q का नहीं है, P जो है वो Q के बराबर है, ये सारी बात कर, यानी कुल मिला के हमें दोनों इक्वेशन के सोल्यूशन निकालने हैं। चलिए शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन बड़ा आसान था, लेकिन फिर भी कुछ लोगों ने इसको बड़ा मस्त बना दिया था खतरनाक तरीके से। क्यों, वो भी बताएंगे आपको। बच्चे साइन थीटा पहली वाली इक्वेशन दे रहा हूं, sine theta is equals to cos को वहां लेके आ, तो मेरे पास आ गया root two plus one cos theta. Okay, यहां से यदि आप देखोगे तो आपके पास मेरे बच्चे tan theta is equals to root two plus one आ जाता है, ठीक है, यस। इस वाले में क्या करेंगे, इस वाले में यदि देखेंगे तो ये cos theta is equals to root two minus one sine theta आ जाता है। इसको यहां ले गए, यहां देखोगे तो आपके पास आता है tan theta is equals to tan theta is equals to one upon root two minus one. इसको रैशनलाइज कर दो, रूट टू प्लस वन। भाई इक्वेशन ही सेम है, अब इक्वेशन ही सेम है और कोई डोमेन का चक्कर नहीं है, साइन कॉस में है क्योंकि एक्चुअल इक्वेशन तो, तो इक्वेशन ही सेम है तो सोल्यूशन तो सेम आना ही है, यानी P is equals to Q। कितना आसान सा क्वेश्चन था। अब मैंने कहा ना कुछ लोग इसमें भी मजे देके आए भर भर के। कैसे? उन लोगों ने यहां पर क्या किया कि एक trigonometric equation का एक फॉर्मेट बहुत कॉमन है और उसे अच्छे से पढ़ाया पढ़ाया जाता है, लोगों के दिमाग में, बच्चों के दिमाग में बैठ भी जाता है। A sine x plus B cos x, याद किया होता है बच्चों ने, रटा हुआ होता है एल्गोरिथम कि A sine x plus B cos x आ जाए तो square root of A square plus B square से डिवाइड मार देते हैं।
और उसमें पका पका रूट टू दिख भी रहा था। लोगों ने इस इक्वेशन में क्या गड़बड़ करी, बहुत चालाकी से क्वेश्चन फ्रेम किया गया है। देखो आप कि इस रूट टू को यहां ले गए, one by root two sine theta minus one by root two cos theta is equals to cos theta. इस इक्वेशन को सॉल्व कर, इसको लिख लिया, अरे वाह यार क्या दिया है, मजेदार। और ये जो है ना इसको लिख लिया sine theta minus pi by four, लो जी कॉस थीटा। लोगों ने इस इक्वेशन को ऐसे सॉल्व किया, कुछ ऐसा ही यहां भी किया, क्योंकि उन्हें पका पकाया हलवा नजर आ रहा। लेकिन भाई जब गरम गरम ताजा मजेदार लजीज हलवा खाया जाता है ना, तो एक बार फूंक मार ली जाती है, देख लेते हैं कुछ ज़्यादा गर्म तो नहीं है, जीभ जल तो ना जाएगी। यहाँ पे लोगों ने अपनी जीभ जलाई। क्वेश्चन देखो क्या था और क्या बना दिया। तो इसीलिए आपसे कहना है, जो मेरा एक टैगलाइन है हमेशा, और वो टैगलाइन आप सबको पता है, क्वेश्चन को देखो, निहारो, प्यार मोहब्बत की बातें करो, एक एक चीज एक एक पार्ट उसका जो है उसको निहारो और उसको कोरिलेट करो। जो हमें आता है वो करना भी है या नहीं, इस पर विचार करो, शुरू ना हो जाओ। जी हाँ, क्वेश्चन देखकर शुरू हो जाते हैं। एग्जाम में क्या बहुत जल्दबाजी होती है, बहुत ज़्यादा जल्दबाजी होती है। वो जल्दबाजी कई बार हमारे लिए जहर साबित होती है, कत्ल कर देती है हमारा, यानी हम अपना खुद का हाँ जो है कत्ल कर रहे होते हैं एग्जाम में। अब आप देखो, आप खुद समझेंगे इस चीज़ को कि इस क्वेश्चन को यदि किसी ने ऐसे किया है तो, तो सीधा आंसर है, और ऐसे किया तो वो क्या करने वाला है। अब आप देख लो, अभी तो वह इस इक्वेशन को भी ऐसे ही बदलेगा, बहुत मजे देने वाला है वो। तो भैया इसीलिए क्वेश्चन को सोच समझ के करना है। और जिसने क्वेश्चन फ्रेम किया ना, मैं उसको सलाम करता हूँ, भाई बहुत बढ़िया आदमी है। उसने जो है वो मेंटेलिटी पकड़ी हुई कि बच्चों की साइकोलॉजी पकड़ी हुई है कि ये ये चीज़ हाँ रट के आते हैं, याद करके आते हैं। तो बच्चों की एक बहुत गलत आदत होती है कि एल्गोरिथम को याद करते हैं कि ऐसा हो तो ऐसा करना। अरे भाई उसकी ज़रूरत ही ना हो तब भी लगा दिया जाता है, इससे तो बचना है ना। ठीक है, चलिए बच्चे, तो ये था हमारा आज का सेशन और ये आज का आपका होमवर्क है। देखते हैं कितने लोग इसका आंसर सही करते हैं। तो ट्रिगो इक्वेशन मैंने आपको ये समझा दिया, कहीं किसी तरह का कोई चक्रव्यूह नहीं है, लेकिन छोटी छोटी चीज़ें आपकी वाट लगा सकती है, ये भी मैंने आपको बताया है, तो सोच समझ के कीजिएगा। लेकिन आपको ये भी हाँ प्रूव करके बता दिया कि ये एक ऐसा चैप्टर कि इसका क्वेश्चन यदि आता है तो 90 परसेंट नब्बे प्रतिशत संभावना है कि आप इसके क्वेश्चन को सही करके आ सकते हैं।
तो चलिए इसी उम्मीद के साथ कि आप ऐसे किसी चक्रव्यूह में नहीं फंसेंगे और खुद को बखूबी बहुत आराम से बाहर निकाल लाएंगे यदि फंस भी गए तो। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं अपने इस सीरीज़ का इस आखिरी सेशन को यहीं पर ख़त्म करता हूं और आप सभी के लिए मेरी ईश्वर से प्रार्थना है, दिवाली आ रही है तो हाँ, भगवान राम से, माँ लक्ष्मी से प्रार्थना है कि आप सब पर खूब धन वर्षा करें, भगवान राम अपने जैसा संयम दें आप सभी को, ताकि आप नित नई सफलता की ऊंचाइयां छूते जाएं। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ इस सीरीज में शर्मा जी अपना ये लेक्चर यहीं खत्म करते हैं। ठीक है बच्चे, तो all the best for your IIT-JEE exam as well as your entire future from my side. Bye.